किसानों को आकर्षक एवं लाभप्रद मूल्य सुनिश्चित करने तथा बफर स्टॉक बनाने के लिए केंद्र सरकार ने अपनी एजेंसियों, नेफेड तथा एनसीसीएफ के जरिए उत्पादकों से प्रचलित बाजार मूल्य पर arhar, तुवर की खरीद आरंभ कर दी है। इसे देखते हुए निकट भविष्य में इस महत्वपूर्ण दलहन के दाम में ज्यादा नरमी आने की संभावना नहीं है। वर्तमान समय में तुवर का थोक mandi bhav न्यूनतम समर्थन मूल्य से करीब बयालीस प्रतिशत ऊपर चल रहा है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार अभी तक दोनों सरकारी एजेंसियों द्वारा मध्य प्रदेश तथा आंध्र प्रदेश में संयुक्त रूप से केवल 2000 टन तुवर की खरीद की जा सकी है, लेकिन अगले दो माह के दौरान खरीद की गति एवं मात्रा में अच्छी बढ़ोतरी होने की उम्मीद है। फरवरी से अप्रैल के बीच मंडियों में तुवर की सर्वाधिक आवक होती है। इन दोनों एजेंसियों ने 15 फरवरी से 15 अप्रैल के दो महीनों के दौरान 4 लाख टन तुवर खरीदने का प्लान बनाया है। अब तक सीधी खरीद योजना के लिए दो लाख से अधिक तुवर उत्पादकों का पंजीकरण हो चुका है। व्यापार विश्लेषकों के अनुसार तुवर उत्पादकों को न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से ऊंचा दाम मिल रहा है। दरअसल उत्पादन कम होने तथा आयात की गति धीमी रहने से तुवर का भाव ऊंचे स्तर पर बरकरार है। मिलर्स एवं व्यापारी पहले से ही ऊंचे दाम पर इसकी खरीद कर रहे हैं और अब सरकारी एजेंसियों ने भी इसे खरीदना शुरू कर दिया है। लेकिन सरकारी खरीद भी प्रचलित बाजार भाव पर होने से किसान ज्यादा उत्साहित नहीं है, क्योंकि वही मूल्य उसे व्यापारियों एवं दाल मिलर्स से भी प्राप्त हो रहा है। बाजार में प्रचलित ऊंचे दाम के कारण पिछले कुछ वर्षों से नेफेड द्वारा बफर स्टॉक के लिए अपेक्षित मात्रा में किसानों से तुवर की खरीद नहीं की जा सकी। 31 जनवरी को तुवर का भाव महाराष्ट्र की लातूर मंडी में 10,000 से 10,200 रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया, जो 2023 से 24 सीजन के लिए घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य 7,000 रुपये प्रति क्विंटल से काफी ऊपर था। अधिकारियों का कहना है कि समर्थन मूल्य से ऊंचे भाव पर दलहनों की सरकारी खरीद होने से किसानों में अच्छा संदेश जाएगा और उसे तुवर का उत्पादन बढ़ाने का प्रोत्साहन मिलेगा। इससे विदेशों से इसके आयात पर निर्भरता में कमी आएगी। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने अपने प्रथम अग्रिम अनुमान में 2023 से 24 सीजन के दौरान चौंतीस दशमलव दो शून्य लाख टन तुवर का उत्पादन आंका है। Bureau report, Market Times TV.